अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my Subhan'Allah Rabiya kitchen. मैं हूँ राबिया। आज मैं आपके लिए वेज स्प्रिंग रोल की recipe लेकर आई हूँ, जिसको देखकर सबके मुंह में पानी आ जाता है। और इसको बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए ज़्यादातर वो होममेड है, जो शीट होगी वो भी होममेड होगी और ज़रूरी बातें भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो इसको बनाते हुए हमें ध्यान में रखना चाहिए ताकि जो हमारे स्प्रिंग रोल है वो एकदम बेस्ट बने। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फिलिंग तैयार करेंगे तो एक बाउल ले लेंगे और इसके अंदर मैं डालूँगी एक कप पत्ता गोभी, जिसको मैंने पतला स्लाइस में कट कर लिया है। हम इसको बाउल के अंदर डाल देंगे। इसके बाद मैं डालूंगी एक कप गाजर, इसको भी मैंने पतला और लंबा कट किया है। इसके बाद मैं डालूंगी हाफ टी स्पून नमक। नमक डालने के बाद इनको हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एकदम परफेक्ट फीलिंग बनाने के लिए स्प्रिंग रोल के लिए ये तरीका एकदम बेस्ट है ताकि इनके अंदर एक अच्छी सी नमी आ जाए। तो नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद हम बाउल को कवर कर देंगे और इसको एक साइड रख देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। फिर इसके बाद मिलते हैं। तकरीबन पंद्रह मिनट के बाद हम कवर हटाएंगे। कवर हटाने के बाद हम एक दूसरा बाउल लेंगे और साथ ही एक कपड़ा लेंगे, जो कि मैंने यहाँ पर कॉटन के लिए छोटा सा, आप नॉर्मली कोई भी क्लीन कपड़ा यहाँ पर यूज़ कर लें। तो जो हमारी दोनों सब्जियाँ हैं इसको हम कपड़े के अंदर रख देंगे। ये बहुत ही अच्छा तरीका है, आप इसको ज़रूर फॉलो करें। और गाजर को, पत्ता गोभी को कपड़े के अंदर रखने के बाद हम इसको बंद कर देंगे और जो भी इसके अंदर पानी बना है, जो नमक डालने की वजह से निकलेगा, हम इसको निकालेंगे, यानी कि इसको अच्छे से निचोड़ कर जो भी इसके अंदर पानी है उसको आप निकाल लें। तो इससे जो हमारी फिलिंग है बहुत ही अच्छी बनेगी। तो इसको बहुत ही अच्छे से आप निकाल लें। तो मैंने इसको अच्छे से निचोड़ लिया है और जो भी इसके अंदर पानी था उसको मैंने निकाल लिया। इस पानी को हम एक साइड रख देंगे, इसका कोई भी काम नहीं है। और जो हमारी गाजर और पत्ता गोभी है बिल्कुल तैयार है फिलिंग के अंदर मतलब डलने के लिए। तो आप इसको ओपन नहीं ऐसे रख दें। अगर आपको एक अच्छी फिलिंग तैयार करनी है तो आपको ये प्रोसेस ज़रूर फॉलो करना है। तो गैस की तरफ चलते हैं। तो मीडियम फ्लेम पर एक पैन रखेंगे और इसके अंदर डाल देंगे वन टेबल स्पून तेल। तेल को गर्म करने के बाद मैं डालूँगी हाफ टी स्पून ज़ीरा। ज़ीरा जैसे चटकने लगेगा फिर इसके अंदर हम ऐड करेंगे चार से पाँच हरी मिर्च, जिसको मैंने चॉप्ड किया है। छः से सात मैंने लहसुन की कलियाँ लिए हैं, इसको भी मैंने चॉप्ड किया है। बस इसको हम कुछ सेकंड्स तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे या पका लेंगे। कुछ सेकंड्स फ्राई करने के बाद मैं ऐड करूंगी एक मीडियम साइज़ की प्याज, इसको मैंने स्लाइस में कट किया है। और एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्ची, जिसको मैंने हाफ कट किया है और लंबा पतला कट किया है। और साथ ही डालूंगी लाल शिमला मिर्च, इसको भी मैंने हाफ कट किया है। आप इसकी जगह टमाटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बिना बीज के, ध्यान रखें। और हाफ ही कट करके मैंने यहाँ पर लिए पीली शिमला मिर्च, अगर आपके पास है तो डाल दें, वरना स्किप कर दें। और इन सबको हम एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। तकरीबन दो मिनट के बाद हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक, या नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। हाफ टी स्पून डालेंगे सफ़ेद मिर्च पाउडर। इन दोनों को डालने के बाद हम इनको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद फाइनली हम इसके अंदर ऐड करेंगे पत्ता गोभी और गाजर। इन दोनों को ऐड करने के बाद मैं डालूंगी वन टीस्पून सोया सॉस। इससे जो टेस्ट है फिलिंग का बहुत ही अमेजिंग आएगा, तो आप इसको ज़रूर ऐड करें। इसको ऐड करने के बाद मैं डालूंगी two tablespoon sweet chilli sauce, जो कि मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ। उस recipe का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप आई बटन पर जाकर देख लेना। इनको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको पका लेंगे तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। तो आप इसको अच्छे से मिक्स करके फिर बाद में इसको पका लें। तकरीबन चार मिनट पकने के बाद मैं इसके अंदर ऐड करूंगी फोर टेबल स्पून चॉप्ड हरी प्याज। इसको डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें इसको ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, बस मिक्स करने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और हमारी ये वेज फिलिंग तैयार हो जाएगी। तो आप गैस को बंद कर दें और इस फिलिंग को आप ट्रांसफ़र कर दें किसी बाउल में या फिर किसी प्लेट में। ट्रांसफ़र करने के बाद अब आपको इस फिलिंग को बहुत ही अच्छे से ठंडा करना है, तो आप इसे फ़ैन के नीचे रख दें और बहुत ही अच्छे से ठंडा कर लें। बहुत ज़रूरी टिप है एक अच्छे स्प्रिंग रोल बनाने के लिए। तो फिलिंग बहुत ही अच्छे से ठंडी हो गई है और अब बनाना शुरू करेंगे। तो मैंने यहाँ पर homemade spring roll sheet ली है, जो कि मैं आपको बनाना सिखा चुकी हूँ। इस recipe का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप देख लेना। और स्प्रिंग रोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर फ्लोर पेस्ट लिया है, जो कि टू टेबल स्पून मैदा है, थ्री टेबल स्पून पानी है। तो बस यही चीज़ें चाहिए। तो एक प्लेट ले लिए और इसके ऊपर रख दें एक शीट। शीट रखने के बाद जो हमारी वेज फिलिंग है हम उसको इसके ऊपर रख देंगे। देखिए फिलिंग आप अपनी पसंद से यहाँ पर कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो शीट का जो एक कॉर्नर है वहाँ पर आप फिलिंग रख दें अच्छे से। फिलिंग रखने के बाद हम इसको अच्छे से रोल करेंगे ताकि जो हमारी वेजीज है ये अच्छे से कवर हो जाए। इसको रोल करने के बाद जो शीट के जो किनारे हैं हमें इसके ऊपर पेस्ट अप्लाई करना है। पेस्ट को अच्छे से लगाने के बाद जो शीट के साइड्स हैं इन दोनों को हम अच्छे से फोल्ड कर देंगे। तो बस बहुत ही सिंपल सा मेथड है, आप ऐसे ही करते रहें, आपके जो स्प्रिंग रोल है वो तैयार हो जाएंगे। दोनों साइड को फोल्ड करने के बाद इसको एक बार और अच्छे से रोल कर लेंगे और जो ऊपर का हिस्सा है शीट का इसके ऊपर भी हम पेस्ट अप्लाई कर देंगे ताकि जो स्प्रिंग रोल है वो अच्छे से सील हो जाए। पेस्ट अप्लाई करने के बाद अब सिंपली हम इसको अच्छे से रोल कर देंगे। बस ऐसे ही इसको रोल करना है, बहुत ही इजी है। और रोल करने के बाद जो ये थोड़ा सा हिस्सा है हम इसके ऊपर भी पेस्ट लगा देंगे ताकि बिल्कुल भी ओपन ना हो जब हम इसको फ्राई करें। तो बस बहुत ही सिंपल था, ये तैयार हो चुका है। और बाकी की जो हमारे स्प्रिंग रोल है हम उसको ऐसे तैयार कर लेंगे।
तो मैंने यहाँ पर छः से सात स्प्रिंग रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं और ये बिल्कुल तैयार है फ्राई होने के लिए। मैंने अभी पूरे यहाँ पर यूज़ नहीं किए हैं, मेरी दो तीन शीट बाकी है और इसी के अकॉर्डिंग मेरी फीलिंग भी बची हुई है, मैं इसको बाद में तैयार कर लूँगी और टाइम की वजह से मैंने इसको तैयार नहीं किया है। बाकी तो ये तैयार हो चुके हैं, हम इसको फ्राई करेंगे। तो गैस की तरफ चलते हैं। फ्राई करने के लिए आप मीडियम टू लो फ्लेम पर तेल को अच्छे से गर्म कर लें, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी गर्म ना करें। जैसे आपका तेल गर्म हो जाए आप स्प्रिंग रोल को फ्राई करने के लिए तेल के अंदर छोड़ दें। बस आगे का प्रोसेस तो बहुत सिंपली है, जब तक ये अच्छे से क्रंची नहीं हो जाते, ऊपर से अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते, आप इनको अच्छे से फ्राई कर लें मीडियम टू लो फ्लेम पर। तो बस बीच बीच में आप इनको उलट पलट करते रहें, अच्छे से फ्राई कर लें। बस सिंपल ऐसे करना है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। तो बस मेरे अकॉर्डिंग ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, मैं इनको निकाल लूँगी। तो अब इनको नैपकिन पेपर पर निकाल लेंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। और जो बाकी के हमारे स्प्रिंग रोल है सेम इनको भी हम ऐसे फ्राई कर लेंगे। तो मैंने सभी स्प्रिंग रोल को अच्छे से फ्राई कर लिया है, माशाल्लाह बहुत ही यमी लुक लग रहा है। और अब इसको हम कट करके देखेंगे कि जो हमारे स्प्रिंग रोल है वो क्रंची है या नहीं। ये देखिए कितनी क्रंची आवाज़ थी हमारी वेज स्प्रिंग रोल की। तो बस ऐसे आपको इजी से स्टेप्स फॉलो करने हैं जैसे मैंने आपको बताया है, और आप मार्केट से भी अच्छे वेज स्प्रिंग रोल घर पर तैयार कर सकते हैं। और कितना इनका यमी लुक लग रहा है, मेरे मुंह में पानी आ रहा है सच में। तो बस जब आप वेज स्प्रिंग रोल तैयार कर लें, आप इनको सर्व करें स्वीट चिली सॉस के साथ। इसके साथ बहुत ही अमेजिंग लगते हैं। ये घर की बनी हुई सॉस है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और आप मुझे फीडबैक ज़रूर दें। इंशाअल्लाह मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।